हेलो स्टुडेंट्स मैं संतो उस्कुमार गुपता आपका आइसे आइटी आलेंग क्लासेस में बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम लोग बात करने वाले हैं यूपी आई के बारे में यूनिफाइट पेमेंट इंटरफेस आज के क्लास में हम लोग सिखेंगे कि यूपी आई क्या होता है कैसे क्या आता है इसके बेनिफिट्स क्या है इससे पहले मैंने आपको नेफ्ट, अर्टीजियस और आयम्पीयस का सप्रेट वीडियो बना के दिया है अगर आपने उसको नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्कुप्शन बॉक्स में उसका लिंक है आप उसे जरूर देखिए तो आज का वीडियो काफी अच्छा होने वाला है मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा इसे लाश्ट तक जरूर देखिए तो देखें UPI UPI का फुल फॉर्म होता है Unified Payment Interface तो देखें UPI की अशक्ता हमें कव लगती है जैसे उधारर के रूप में आपका बैंक में एकाउंट है तो अगर आपका बैंक में एकाउंट है तो बैंक आपको एक मुबाइल एप देता है जिसे आप प्ले स्टोर से पर अगर आपके पास पांच बैंक के एकाउंट है तो आपको हर बैंक का अलग-अलग एप रखना पड़ेगा तो अगर आप प्लान कर रहे हैं कि हम कोई एक एप रखें और उसमें हम अपने सारे अलग-अलग बैंक जो हैं उनको हम एक ही प्लेटफार्म पर यूज कर पा है इसका मतलब सीघर भुकतान जाता है और 24 इंटू सेबर इंटू 365 मारे हमेशा यह चालू रहता है इसे हालिडे से कोई मतलब नहीं है और इसमें हमें बेनिफिसरी के एकाउंट्स या बैंक का देने की जरूरत नहीं होती है हम केवल मोबाइल नंबर या उसका जो यूप कर रहे होंगे तो आप जिसे भुकतान देना चाहते हैं पहले उसे बेनिफिसरी के रूप में हमें एड करना होगा और जब आप बेनिफिसरी एड करते हैं तो तुरन एक्टिवेट नहीं होता है कुछ समय लगाएगा हलाकि ICCI या ऐसे बैंक वाले क्विक बेनिफिसरी य जहां हम केवल बैंक एकाउंट नंबर और एकाउंट का नाम और IFC कोड देके बुकतान कर सकते हैं पर अगर आप UPI कर रहे हैं तो आपको यह सारी चीज़ें देने की ज़रत नहीं है यह इसका एक बेनिफिट होता है तो चलिए देखते हैं क्या है A UPI is a smart phone application that allows user to transfer money between bank accounts यानि कि जो UPI है ये smart phone application है जो अनमती देता है कि आप बैंकों के बीच money का transfer करें It is a single window mobile payment system यानि एक single window mobile payment system है और इसको बनाया है National Payments Corporation of India ले इसके अंदर हमें bank detail देने की ज़रत नहीं होती है Other sensitive information each time a customer initiates a transaction माने आप जब भी transaction करेंगे तो आपको हर transaction के लिए beneficiary का detail देने की ज़रत नहीं है अगर आप सबजी खरीद रहे हो सबजी वाले को 100 रुपया दे रहे हो आप माल लेते हैं कि कोई grocery के दुकान पर हो कोई भुकतान ले रहे हो तो जरूरी नहीं कि उसे हम हमेशा भुकतान देंगे कि उसे beneficiary में add करें टाइम लगे सीरे आपने उसके UPI ID at QR code के मादन से payment कर दिया beneficiary नहीं add करना है It is a secure and easy way of making payment माने ये बहुत आसान और सुरच्छित भुकतान करने की प्राड़ी है और ये हमेशा काम करेगा 24 into 7 365 days काम करेगा और UPI का जो limit है transaction का वो 1 लाक रुपेस per day है और एक और खास बात इसमें आपको कोई भी charge नहीं देना है इसका कुछ भी पैसा भुकतान का नहीं लगता है आप इसके जरी बिल पेमेंट, मोबाइल फोन, रिचार्ज या कोई भी shopping का काम कर सकते हैं नार्मली UPI का प्रियोग fund transfer, बिल पेमेंट, मोबाइल रिचार्ज, शॉपिंग पेमेंट, बैलेंस चेक या और भी बैंकिंग से रिलेटेट भुकतान जहां भी करना है आनलाइन हम कर सकते हैं, ways of making payment through UPI माने क्या तरीका है इसके द्वारा भुकतान करने का, तो using pays UPI ID, या आपके पास जिसे भुकतान करना चाहते हो, अगर वो भी UPI उच कर रहा है, तो उसके ID के माद्यम से आप कर सकते हो, या उसके account number और IFC code के माद्यम से कर सकते हो, या उसक जो mobile number है, उस mobile number से भी आप उसको भुकतान कर सकते हो वाया phone content, you can make payment by only selecting payee counting number, in this case you do not need details of pair, और आप scan करके भी पे कर सकते हो, या से QR code, तो ये माद्यम है जिन से हम payment करेंगे, इसका benefit क्या है, benefit यह है कि ये all time active है, holiday से इसका कोई मतलब नहीं है, आपको beneficiary add करने की जरूत नहीं है, आप एक लाख रुपे तक भुकतान बिना किसी चार्च कर सकते हैं, आपको केवल एक app की जरूत होगी और उसमें कई bank account को आप add कर सकते हैं, उनके अलग-अलग app डाउनलोड करने की हमें जरूत नहीं है, UPI जो होगा वो scan, यानि QR code के मा बात कर लेते हैं, तो NPCI has set a transaction limit and per day transaction limit for UPI transfer, यानि जो NPCI है जो इसे बनाया है, इन्होंने इसके transaction की एक लिमिट और एक दिन में कितने transaction करोगे, उसकी लिमिट बढ़ा रखी है, at present the UPI transfer limit per UPI transaction 1 लाग, मने एक लाख रूपे तक का आप एक दिन में transaction कर सकते हैं, this limit is enable us, UPI is based on IMPS technology, यह IMPS technology के उपर यह limit काम करेगा, in most of cases, the maximum number of UPI transaction is limit to 20, मने कभी-कभी क्या होता है, कि आपको facility मिलती है, कि आप एक दिन में 20 बार transaction कर सकते हैं, although the transaction limit per UPI transaction is 1 लाग, मने आप एक बार में 1 लाग रूपे का transaction कर सकते हैं, the upper limit depends on the bank to bank, यानि इसका जो upper limit है, वो bank to bank के उपर अधारित होगा, therefore, upper limit could be between 10,000 to 1 लाग रूपे, the transaction limit per day for UPI 1 लाग, the maximum limit for Bheem, Bheem एक आप आता है, जिसकी बात मैं आभी आगे करूँँगा, वो भी UPI के लिए उसके आता है, तो अगर आप Bheem एप का यूज़ कर रहा है, कि 10,000 पर transaction और 20,000 रूपे का आप एक दिन में transaction करेंगे, यह limit जो है, यह time to time RBI के डारा revise होती रहती है, अब how to use UPI, UPI को हमें कैसे यूज़ करना होगा, तो देखें, UPI को यूज़ करने के लिए बहुत सारे एप आते हैं, तो हमें उनमें से जो एप ज़्यादा सही लग रहा हो, जिस पर हमें विश्वास हो, जैसे Google पे है, फोन पे हैं, ऐसे बहुत सारे आयप आते हैं, तो हमें उन्हें प्ले स्टोर से लोड करना होगा, जब वो लोड हो जाएंगे, वो इंस्टाल हो जाएंगे, तो आपको अपने bank account, add your bank account with the help of your registered mobile number, आपने registered mobile number के मदद से अपने bank account को आप एड करोगे, once your bank account is added, जब एक बार आपका bank account add होया आगा, तो आपको कुछ details अपने देने होंगे, और आपको बनाना होगा, और आप बना सकते हैं, एक virtual payment address भी बना सकते हैं, and check for availability, और इसे check करना होगा, कि इस नाम को किसी और ने तो नहीं बना रखा है, जो यह prefix है, तो आपकी जो एच्छिक virtual payment address है, वो भी आप बना सकते हैं, फिर आपको submit पर क्लिक करना है, तो आपका confirmation आजाएगा, कि आपका registered हो गया है, अभी बात करते हैं, how to register for UPI, जब आपने एक बार अपना VPA वाला काम कर लिया, after creating the VPA, you would be asked to create M-PIN, आपको एक M-PIN बनाना होगा, M-PIN इसलिए बनाना है, कि जब भी आप उस एप में जाएंगे, तो वो एक PIN यानि परस्नल इंफार्मिशन नंबर या पास्वर पूछेगा, और जब भी कोई आप transaction करेंगे, तो वो PIN पूछेगा, तो उसे हम लोग M-PIN बोलते हैं, तो जब एक बार आपने अपना virtual payment address बना लिया, तो you would be asked to create M-PIN to use UPI, select the bank account you want to pay using UPI, click on mobile banking generate M-PIN, आपके पास OTP आएगा, आपको OTP दीजे, आपसे वो debit card का number और उसका expiry date पूछेगा वो दीजे, और फिर आपको एक confirmation text आजाएगा आपके M-PIN के लिए, तो हमें M-PIN बनाना होगा, अब हमें भुपतान करना है, तो हम कैसे करेंगे, how to make payments with UPI, तो you can make payment through UPI application by following steps, आपको पहले अपने उस UPI application को open करना होगा, फिर आपसे वो pin number पूछेगा, जब आप successfully login हो जाएगे, तो आप beneficiary का virtual ID डालिए, amount डालिए, और जो आपको debit करना है, फिर एक बार आप review के लिए आएगा, आप confirm पे click करिए, M-PIN डाल दीजे, fund आपका गया की नहीं गया, उसका message आजाएगा की success है की failure है, तो इस तरीके से हम easily virtual ID का प्रियोग करके किसी भी account में पैसा बेश सकते हैं, यह वो कुछ popular एप हैं, जिने हम लोग UPI payment के लिए उच करते हैं, phone pay, Paytium, Mobiquick, Google Pay, Bheem, HBI, Kotech, 811, ऐसे यह एप हैं, जिने हम यूज करेंगे, इन्हें प्ले स्टोर से लोड कर सकते हैं, payment corporation of India ने बनाया, इसे हमारे भारत के प्रधामंत्री माननिये नरेंद मोदी भी जी के द्वारा 30 दिसंबर 2016 को इसे शुरुवात किया था, भीम facilitate digital payment through UPI, हम UPI के माध्धम से इसमें बुक्तान करते हैं, और virtual payment address बनाते हैं, वाई making payment through UPI, there is no need, बने आपको कोई FC code या bank account को देने की ज़रुत नहीं, आप virtual payment address से बुक्तान करेंगे, ये QR code को भी support करता है, आप QR scan करके भी अपना बुक्तान कर सकते हैं, तो ये एक हमारा वीडियो था, जिसमें मैंने आपको UPI के समंधित details दिये, अब मैं आपको अग GPS है, हमारा IPS है और हमारा UPI है, हलाकि separate separate चारों का वीडियो है, और आप उन वीडियो को देखोगे, तो आपको automatically उनका difference में आयागा, मगर मैं एक अलग से पांचवा वीडियो डालूँगा, इसमें मैं इन में difference दिखाऊंगा, तो मैं उम्मीद करता हूँ, आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो, तो लाइक करिए, शेर करिए, सबस्क्राइब बटन पर क्लिक करके आप बेल आइकन को जरू लिया करिए, जिससे मैं नया वीडियो बनाओ, तो उसका एलर्ट आपको तुलन मिल जाए, इसी के साथ मैं अपना वीडि ले क्या होगा, आपका दिन सुभ हो